राइजिंग राजस्थान समिट को लेकर हाल ही में विदेश यात्रा से लौटे डिप्टी CM doctor premchand bairwa का कहना है कि राजस्थान में निवेश करने के लिए विदेशी निवेशकों में वाकई में खासा उत्साह है। प्रदेश सरकार अधिक से अधिक निवेश लाने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है और इस मौके पर deputy CM doctor premchand bairwa से खास बातचीत की डिप्टी एडिटर शिवेंद्र सिंह परमार ने।
प्रदेश में होने जा रही राइजिंग राजस्थान समिट के लिए राजस्थान सरकार की तैयारियाँ जोरों पर हैं। हाल ही में मुख्यमंत्री के साथ एक उच्च स्तरीय दल जापान और साउथ कोरिया की यात्रा पर गया था और प्रदेश के उप मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा भी उस डेलीगेशन में शामिल थे। विदेश से लौटे हैं बैरवा जी, खूब उन्होंने मीटिंग की है विदेश में जो निवेशक थे उनके साथ, उनसे बातचीत करेंगे। सर, कैसा विदेश दौरा रहा आपका? क्योंकि जो सूचना हमारे पास आई, आपने चाहे साउथ कोरिया हो चाहे जापान हो, वहाँ के अलग-अलग जो बिजनेस के निवेशक थे, उद्योगपति थे, उनके साथ खूब मीटिंग्स आपकी हुई हैं। सर
देखिए, जापान और कोरिया में जाने के बाद उन लोगों का जो इन्वेस्टर है उनमें बड़ी उत्सुकता है लगाने की, इन्वेस्ट राजस्थान में करने की। और राजस्थान में बहुत भारी संभावनाएँ हैं क्योंकि खनिज बहुत ज़्यादा मिनरल है अपने यहाँ, और इसके अलावा पेट्रोल, और हमारे पास सूर्य और पठार ज़मीन भी है, और एनर्जी के लिए भी यहाँ बहुत अच्छी संभावनाएँ हैं। इनको लेकर हम हर वहाँ के इन्वेस्टर हैं उनसे मीटिंगें हुई है। निश्चित रूप से हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री भजन लाल जी ने जिस तरह से उनकी जो डिमांडें थी उनको आश्वस्त किया है कि हम आपको ऐसी सुविधाएँ देंगे, और उन सुविधाओं जो उनकी डिमांड थी उनके लिए आश्वस्त किया है। निश्चित रूप से राइजिंग राजस्थान में माननीय यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने बहुत सारे एमओयू भी हुए हैं और उनके अलावा उनको निमंत्रण भी दे के आए हैं कि आप 9 सितंबर से 11 को राजस्थान पधारें और अपने अपने इन्वेस्ट के बारे में निश्चित रूप से वो बताएंगे। हमारी सरकार राजस्थान के विकास के लिए विकसित राजस्थान, जो माननीय सम्माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री का सपना है विकसित भारत का, उसमें राजस्थान को विकसित राजस्थान बनाने का सपना निश्चित रूप से माननीय यशस्वी मुख्यमंत्री के नेतृत्व में होगा।
साउथ कोरिया में जब आप थे सर, तो आपकी जो वहाँ के स्टोन के व्यापारी थे उनके साथ मीटिंग हुई, आपने प्रेजेंटेशन भी दिया। तो आप लोगों ने जो प्रेजेंटेशन दिया है कोरिया में, जापान में, उसके बाद वो जो इन्वेस्टर आएंगे उनका क्या रेस्पॉन्स है, क्या वो उत्सुक है राजस्थान में आने के लिए?
निश्चित रूप से वहाँ पे यहाँ के जितने भी अपने स्टोन के बारे में हमने बताया और वो लोग यहाँ इन्वेस्ट के लिए आएंगे और यहाँ पे देखेंगे, उनका दल आएगा। निश्चित रूप से वो बड़े उत्सुक है हमारे यहाँ इन्वेस्ट करने के लिए और निश्चित रूप से एक अपार संभावनाओं के साथ हमें विश्वास है कि जो राइजिंग राजस्थान हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी का जो विजन है निश्चित रूप से पूरा होगा।
सर, पूर्ववर्ती सरकार में जो इस तरीके की बिजनेस समिट हुई उसके बहुत अच्छे नतीजे नहीं आए। ऐसे बहुत सारे एमओयू थे जो ग्राउंड पर ही नहीं उतरे।
देखिए देखिए सर, हमारे जब से एक डबल इंजन की सरकार है और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी की जो सोच है, उस सोच को लेते हुए हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने शुरू में ही अभी आठ नौ महीने बाद ही इस बात को और जल्दी ही राइजिंग राजस्थान की जो इन्वेस्टरों की जो मीटिंग कर रहे हैं वो बनते ही कर रहे हैं, जबकि उनका जो पूर्ववर्ती सरकारें रही है वो लास्ट में चार साल बाद अगर वो सबमिट करें तो निश्चित रूप से उस समय वो पूरी नहीं हो पाती है। उनकी मैं कह सकता हूँ कि उनकी सोच इस तरह की नहीं रही कि जो काम करना है वो हम अगर अभी करेंगे तो निश्चित रूप से हम चार साल में उनको स्थापित कर सकेंगे और उसका रिजल्ट आएगा।
और बतौर डिप्टी चीफ मिनिस्टर आप इस बात को इंश्योर करते हैं सर कि जो एमओयू इस समिट में होंगे वो धरातल पर उतरेंगे और प्रदेश में नई संभावनाएं निवेश की होंगी।
निश्चित रूप से इस सोच के साथ ही काम कर रहे हैं कि वो धरातल पे उतरे। हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी जिस तरह से बजट की घोषणा की है, उनका यही विजन है कि हर चीज़ धरातल पे आए और जल्दी से जल्दी आए। इसको लेकर अभी भी बजट का भी उनका यही फोकस है कि जल्दी से जल्दी धरातल पे आए। निश्चित रूप से यही सोच राइजिंग राजस्थान में है कि जो भी समिट होंगे, जो भी हमारे इन्वेस्टर आएंगे वो यहाँ धरातल पे आए और जल्दी से जल्दी उस काम को अंजाम दें।
एक आखिरी सवाल और, आपके जो विभाग हैं सर, खासकर परिवहन विभाग, उच्च शिक्षा विभाग, इन विभागों में भी काफ़ी संभावना है निवेश की। यहाँ भी अधिकारी तैयार कर रहे हैं, अधिकारी तैयारी कर रहे हैं कि निवेशकों को वो आकर्षित करें। तो इन दो विभागों में जिनकी कमान आपके पास है प्रमुख तौर पर, बड़े विभाग हैं, इनमें क्या तैयारी है सर?
निश्चित रूप से हमने वहाँ कई वहाँ भी देखी हमने एक, एक कैसी टेक्नोलॉजी किस तरह से चल रही है। हम टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में और हमारे परिवहन के क्षेत्र में भी हमने वहाँ पे कई चीज़ें ली है, जानकारी मिली है। निश्चित रूप से मैं भी डिपार्टमेंटों में और अधिकारियों से चर्चा करके ये कर रहे हैं कि हम कैसा हमारे विभागों को आगे एक अच्छा सुव्यवस्थित तरीके से उनको चलाएं, इसके लिए भी हम प्रयास कर रहे हैं। निश्चित रूप से हम इसी चीज़ में लगे हुए हैं कि हम एक अच्छा डिपार्टमेंट और उसके जो योजना है, जो नवाचार है, अच्छे करते हुए एक हमारे राजस्थान के व्यक्ति को अच्छी सुविधा मिले और अच्छा उनका काम हो, इसी पे हमारा फोकस रहेगा।
तो ये है राजस्थान के उप मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा, जो हाल ही में लौटे हैं साउथ कोरिया और जापान की यात्रा से। उन्होंने वहाँ के जो इन्वेस्टर्स हैं उनसे बातचीत की है। उनको बताया है उप मुख्यमंत्री ने कि अगर आप राजस्थान में निवेश करते हैं तो इसके क्या फ़ायदे हैं, राजस्थान क्यों एक आदर्श जगह है निवेश करने के लिए। और उन्होंने फर्स्ट इंडिया से खास बातचीत में उम्मीद भी जताई है कि जब ये समिट होगी तो बड़ी संख्या में एमओयू होंगे, निवेश आएगा और उनकी सरकार की कोशिश होगी कि उन सभी एमओयू को धरातल पर उतारा जाए। कैमरामैन नरेंद्र के साथ Shivendra Pratap Singh Parmar, first India news, Jaipur.